फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं जरी केक, ग्लास केक भी बोला जाता है, तो वो भी रेड वेलवेट फ्लेवर और वेनिला फ्लेवर, दो फ्लेवर में फ्रेंड्स। तो बने रहिएगा ऐसे ही वीडियो में। तो 240 ml के कप से मैंने लिया यहाँ रेड वेलवेट का प्रीमिक्स और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये स्पंज की रेसिपी बता रही हूँ फ्रेंड्स, ढेर सारी स्पंज की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, आप जाके ज़रूर देखिएगा। और इस तरीके से आपको अच्छे से मिक्स करना है और इसे हम गैस के ऊपर ही बेक करने वाले हैं। बट बन के रेडी होता है फ्रेंड्स। ये गैस का यूज़ करने वाले, यहाँ कोई ओटी या ओवन का यूज़ हम करने वाले नहीं हैं। बहुत ही ईजी तरीका बता रही हूँ। तो मैंने यहाँ एक चम्मच जितना ऑयल भी डाला है और अच्छे से मिक्स किया है। अब मैंने लिया यहाँ बटर पेपर और इस तरीके से गोल कट कर लेना है, जिस भी साइज़ का आप टिन ले रहे हो। तो इस तरीके से कट करके आपको डाल के ऑयल लगाना है बस, अब और कुछ नहीं डालना फ्रेंड्स। तो बहुत ही इजीली जो हमारा स्पंज है वो बन के रेडी होता है। अब मैंने यहाँ सारा जो बैटर हमने बनाया है वो इसमें डालेंगे। ये मोज केक खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी लगते हैं, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो दो फ्लेवर में मैं दिखाने वाली हूँ और स्पंज की वेनिला की भी सेम प्रोसेस है। तो मैंने यहाँ स्टैंड रखा है, नमक डाला है और इस तरीके से यहाँ ढक के रख देते हैं। कितना 35 मिनट्स के लिए स्लो करके। 35 मिनट होने के बाद हमारा जो स्पंज है वो बन के रेडी होता है। हर बार जो रेड वेलवेट का स्पंज है वो थोड़ा चिपचिपा ही बनता है, बट थोड़ा अलग होता है ये, तो इस तरीके से ही बनता है। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, मैं निकाल रही थी, ये स्पंज थोड़ा सा टाइट हो गया था तो मैंने सोचा कि चलो ऐसे निकाल देती हूँ, तो मैंने ऐसे निकाल दिया। देख सकते हो कितना चिपचिपा बनता है। जितना हो सके आप होममेड प्रीमिक्स का यूज़ कीजिए। होममेड मतलब मैदे से जो बनता है, मेरे चैनल पे वीडियो अपलोड है, उसमें भी रेड पाउडर डाल के इस तरीके से रेड वेलवेट बना सकते हो। बट मुझे झटपट बनाना था तो इसलिए मैंने यहाँ रेडी किया है। और ये देखिए, ये वेनिला का स्पंज है, मैंने बनाया है, इसकी भी रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, आप जाके ज़रूर देखिएगा। और इस ये वेनिला का है, ये रेड वेलवेट का है। इस तरीके से चूरन बना लेना है और मोज केक बनाने के लिए। तो इस तरीके से मैंने चूरन बनाया है। और ये जो मैंने मैदे वाला बनाया ना, ये भी बहुत ही टेस्टी है और कितना खुला खुला लग रहा है फ्रेंड्स, देख सकते हो। तो मैंने यहाँ लिया है ग्लास और ग्लास में डाला है थोड़ा सा वेनिला वाला स्पंज। तो इस तरीके से डालना है। और ये बहुत ही महंगे आते हैं फ्रेंड्स, आपको मतलब पता नहीं है तो मैं बताऊंगी कि ये एक फिफ्टी रुपीज़ का आता है। तो क्यों ना आप घर में बना के रेडी किए करें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ व्हिप क्रीम बना ली है और यहाँ पाइपिंग बैग में डाल लिया है। तो इस तरीके से क्या करना है, अभी पाइपिंग बैग से कवर करना है, डायरेक्टली नहीं डालनी क्रीम। तो यहाँ आपको क्या करना है, शुगर सिरप लेना है। शुगर और पानी मैंने लिया है और इससे क्या होता है, ये सॉफ्ट बनता है और खाने में भी टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से हल्का हल्का यहाँ छीनना है। और अब हम यहाँ डालेंगे क्रीम। तो यहाँ डिज़ाइन बनाना है तो इस तरीके से गोल गोल डिज़ाइन बना सकते हो, स्टार्स बना सकते हो, जो भी आपको चाहिए वो डिज़ाइन बना सकते हो। तो इस तरीके से ये वेनिला का और रेड वेलवेट का एक ही पीस बनाने वाली थी। और ये देखिए मैंने डाला यहाँ choco chips, white choco chips मैंने डाल लिया है, इससे हमारा मोज केक में टेस्ट आता है। तो और जो हमारा स्पंज बचा था तो इस तरीके से डाल लेना है। तो फ्रेंड्स एक ही पीस में मैंने तीन मोज cake बनाए हैं, एक ही cake स्पंज पीस में। तो सोचिए हाफ़ के जी cake स्पंज में कितने मोज cake बनेंगे। तो ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। और यहाँ है ना, अच्छे से यहाँ क्रीम स्प्रेड करना है। आपको चाहिए तो शुगर सिप डाल सकते हो या सूखा भी रख सकते हो। तो मैंने फ़र्स्ट ईयर में इतना ही शुगर सिप किया है। तो इस तरीके से मैंने क्रीम को स्प्रेड किया है और देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही यम्मी और डिलीशियस लगते हैं खाने में। बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और red velvet भी बनाने वाले हैं, वेट करिएगा। और फ्रेंड्स इसकी रेसिपी मेरी कैसी लगी वो भी कमेंट में बताना। ओनली देख के जाना मत फ्रेंड्स, लाइक भी कर देना। तो इस तरीके से मैंने टूटी फूटी डाल ली है और देखिए इसे फ्रिज में एक पंद्रह मिनट के लिए सेट होने के लिए रखना है, बाद में इसे खा सकते हो। और मैंने यहाँ थोड़ा टूटी फूटी और कलर बॉल्स डाले हैं और इसका लुक देख सकते हो फ्रेंड्स, एकदम मार्केट स्टाइल। और मैंने इस इसका जो है ना, मैंने कितने बनाए थे, एक सौ, हाँ सौ बनाए थे मैंने, वो भी चैनल पे अपलोड है फ्रेंड्स, आप जाके ज़रूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। उसके ऊपर ढक्कन भी आता है जिससे हम उसे सेल कर सकते हैं। तो ये एक फिफ्टी रुपीज़ का जाता है, क्यों ना आप कहीं कम चीज़ों में घर में बना के रेडी करो, बहुत ही यम्मी और डिलीशियस। तो ये देखिए फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स हमारे तीन मोज के glass cake बन के रेडी है, वो भी एक ही छोटा सा स्पंज में। तो बहुत ही इजी और आसान तरीके की रेसिपी बताई है। तो आप फ्रेंड्स ये मोज cake glass cake भी कहा जाता है, ये हर फ्लेवर का आप बना सकते हो स्पंज के साथ। तो देख सकते हो इसका लुक फ्रेंड्स एकदम यमी और डिलीशियस लग रहा है। अब हम यहाँ red velvet का भी बनाएंगे, तो red velvet का मैं एक ही बना के दिखाऊंगी फ्रेंड्स। वेलवेट प्रीमिक्स में चीज़ मिक्स होता है तो उसका जो खाने का टेक्सचर है वो अलग रहता है और मतलब टेस्ट भी थोड़ा सा अलग होता है इससे। तो ये जो मैंने मोज cake दिखाई, ये मैदे से बनाया हुआ दिखाया था, वेनिला वाला, प्लेन वेनिला। और वेनिला स्पंज कैसे बनाते हैं मेरे चैनल पे वीडियो अपलोड है, अगले जाके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही यूजफुल वीडियो लगेगी। और प्रीमिक्स के साथ भी कैसे बनाना है वो भी मेरे चैनल पे वीडियो अपलोड है, विजिट करने से आपको सारा कुछ मिल जाएगा। डीपी पे क्लिक कर देना और लॉन्ग वीडियो करके आएगी, उसे क्लिक करना, जिसको पता नहीं उसको बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने ग्लास लिया है, उसमें red velvet स्पंज डाला है और मैंने सिर्फ डाला है और क्रीम डाला है और टूटी फूटी डाल के और एक लेयर इस तरीके से आपको red velvet का डाल लेना है और थोड़ा सा शुगर सिप करना है। इससे क्या, शुगर सिप से क्या होता है, हमारा जो मोज cake है ना वो खाने में टेस्टी लगता है और एकदम इजीली मुंह में डालने से घुल जाता है। तो इस तरीके से आप बना सकते हो। तो मैंने यहाँ स्टार्स ऊपर के साइड में स्टार्स बना दिया है, बहुत ही ईजी घर में बना के रेडी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ चोको चिप्स और कलर बॉल्स डाल दिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स हमारा red velvet mousse cake, glass cake भी बोल सकते हैं फ्रेंड्स, एकदम यम्मी और डिलीशियस बन के रेडी है। और देख सकते हो, देखते ही खाने का मन करे, इतना टेस्टी। 10-15 मिनट इसे फ्रिज में रखना है और सेट होने के बाद खाना है। तो फ्रेंड्स आप क्यों फिफ्टी रुपीज़ में दे के खाए, बहुत ही ईजी और आसान तरीके से घर में बना के बच्चों को खिलाएंगे तो बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे कि हमारी मम्मी ने कुछ अलग बनाया है। तो फ्रेंड्स, मेरी थोड़ी भी आपको वीडियो यूज़फुल लगती है तो चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते तो ज़रूर लाइक करके जाना। तो इसकी रेसिपी जो है ना, ये बहुत ही मतलब बहुत ही यम्मी और डिलीशियस है। चैनल पे मेरे हर एक वैरायटी की भरी है तो आप जाके ज़रूर देखिएगा। और आपको ये वीडियो थोड़ी भी यूज़फुल लगती है तो चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने चार मोज़ cake बनाया है और ये देखिए मैंने थोड़ी देर इसे फ्रिज में भी रखा था। और इस तरीके से हमारे जो मोज ग्लास cake बोलते हैं वो बन के रेडी है, वो भी एगलेस घर की चीज़ों से झटपट बना के हमने रेडी किया है बहुत ही कम समय में। मोज cake भी बोला जाता है और ग्लास cake भी बोला जाता है। तो फ्रेंड्स, ये आप सेल करने जाएंगे ना तो झटपट ख़त्म हो जाएंगे, इतनी जल्दी बन के रेडी होती है। वीडियो यूज़फुल लगी तो like and subscribe. Thank you for watching everyone.